Anant Chaturdashi 2024 Anant Chaturdashi पर कर ले ये उपाय, तमाम तरह की परेशानियां रहेगी दूर। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। अनंत चतुर्दशी 2024 अनंत चतुर्दशी पर कर ले ये उपाय, तमाम तरह की परेशानियां रहेगी दूर। अनंत चतुर्दशी को हिंदू धर्म में महत्वपूर्ण माना गया है। इस तिथि पर भगवान विष्णु के अनंत रूपों की पूजा अर्चना करने का विधान है, इसीलिए इसे अनंत चतुर्दशी कहा जाता है। साथ ही कई जगह इसे चौदस के नाम से भी जाना जाता है। ऐसे में आप इस शुभ अवसर पर कुछ खास उपायों द्वारा भगवान विष्णु की असीम कृपा प्राप्त कर सकते हैं। हर साल भाद्र शुक्ल पक्ष चतुर्थी को मनाई जाती है अनंत चतुर्दशी। इस तिथि पर की जाती है जगत के पालनहार विष्णु जी की पूजा मनोकामना पूर्ति के लिए बहुत ही खास मानी गई है ये तिथि। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी पर अनंत चतुर्दशी का पर्व मनाया जाता है। इस दिन गणपति विसर्जन भी किया जाता है। इसी के साथ ये तिथि भगवान विष्णु की पूजा अर्चना के लिए भी विशेष मानी गई है। ऐसे में यदि आप इस दिन पर कुछ खास उपाय करते हैं तो इससे आपको जीवन की कई समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है। अनंत चतुर्दशी शुभ मुहूर्त। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि का शुभ आरंभ 16 सितंबर 2024 को दोपहर तीन बजकर दस मिनट पर हो रहा है। वहीं इस तिथि का समापन 17 सितंबर को सुबह ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट पर होगा। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार अनंत चतुर्दशी मंगलवार 17 सितंबर को मनाई जाएगी। इस दौरान पूजा का शुभ मुहूर्त ये रहेगा। अनंत चतुर्दशी पूजा मुहूर्त सुबह छः बजकर सात मिनट से सुबह ग्यारह बजकर चौवालीस मिनट तक। अनंत चतुर्दशी पर अनंत सूत्र बांधना काफ़ी शुभ माना जाता है। इस सूत्र में चौदह गांठ लगाई जाती है। इस दिन विधिवत पूजा अर्चना करने के बाद इस सूत्र को अपनी कलाई पर जरूर बांधें। ऐसा करने से व्यक्ति को प्रकार के कष्टों से मुक्ति मिल सकती है। साथ ही ये भी माना जाता है कि सूत्र को बांधने से व्यक्ति के आत्मविश्वास में भी वृद्धि होती है। बुरी नज़र से मिलेगी राहत। यदि आपके घर किसी को बुरी नज़र लग गई है तो इसके लिए अनंत चतुर्दशी पर ये उपाय कर सकते हैं। इसके लिए अनंत चतुर्दशी के दिन एक कलश में चौदह लौंग और कपूर डालकर जलाएं। इसके बाद इस कलश को किसी चौराहे पर रख दें। वहीं घर के से नकारात्मकता को दूर करने के लिए इस दिन चौदह जायफल लेकर किसी पवित्र नदी में प्रवाहित कर दे, इससे बुरी नज़र से राहत मिल सकती है। मिलेगी मुसीबतों से मुक्ति। अनंत चतुर्दशी के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा करना बेहद शुभ माना जाता है। ऐसे में इस दिन पूजा के दौरान एक लड्डू में चौदह लौंग लगाकर सत्यनारायण भगवान को अर्पित करें और पूजा के बाद इसे किसी चौराहे पर रख दें। ऐसा करने से आपको तमाम तरह की मुसीबतों से मुक्ति मिल सकती है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये अनंत चतुर्दशी व्रत वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.